नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज फ्रेंड्स मैं आप लोग के साथ में शेयर करूंगी जो हमारे गेंदे यानी कि मेरीगोल्ड के फ्लावर होते हैं। जैसे कि विंटर स्टार्ट होता है तो उसमें फ्लावरिंग ही स्टार्ट हो जाती है गेंदे से, गुलदावदी से। लेकिन जैसे जैसे सर्दियाँ बढ़ती जाती हैं या ख़त्म होने पे आती हैं, उस टाइम पे हमारे जो गेंदे होते हैं या मेरीगोल्ड के जो पौधे होते हैं वो सूखने से लगते हैं या फिर मर भी जाते हैं, ऐसा हो जाता है। तो फ्रेंड्स, आप अपने मेरीगोल्ड के पौधे को कैसे बचा सकते हैं और इनसे फ्लावरिंग ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावर कैसे ले सकते हैं, आज मैं इस वीडियो में आप लोग के साथ में शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो में आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। साथ में बेल आइकन भी प्रेस करना ताकि जब मैं ऐसे वीडियो आप लोग के साथ में शेयर करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। जैसे कि फ्रेंड्स आप लोग को पता है विंटर सीज़न जो होता है फूलों से भरा हुआ होता है। इसमें सीजनल जितने भी प्लांट होते हैं बहुत ही अच्छे से खिलते हैं, हैप्पी ब्लूमिंग करते हैं। और सर्दियों की स्टार्टिंग जो होती है गुलदावदी और हमारे गेंदे से होती है। तो गेंदा जो होता है फ्रेंड्स आप लोग को पता है पूजा के काम आता है और साथ साथ में इनके जो होते हैं सजावट के काम आते हैं। शादी सीज़न शुरू हो जाती है और फेस्टिवल सीज़न भी शुरू हो जाता है तो उनमें गेंदे काम आते हैं। बट जैसे ही सर्दियाँ बढ़ती हैं, बढ़ने लगती हैं, उस टाइम पे हमारे जो पौधे होते हैं वो मरने से लगते हैं या सूखने से लगते हैं या फ्लावर ही नहीं आते हैं। तो रीज़न क्या होता है फ्रेंड्स मैं बता दूं कि हेवी ब्लूमिंग प्लांट होता है, जब एक बार फ्लावर खिल जाते हैं तो दोबारा फ्लावर पाने के लिए हमें इनमें खाद पानी यानी फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत होती है। कुछ फ्रेंड्स को नहीं पता है, जिनको नहीं पता है तो उनके लिए वीडियो खास करके है। आप लोग वीडियो फुल देखिएगा तभी आपको पता चलेगा कि हमें क्या कमी होती है पौधों में, क्या देना चाहिए। तो हमें टाइम टाइम से ज़्यादा नहीं तो पंद्रह दिन या हफ्ते में एक बार कुछ ना कुछ ऐसा इनको एनर्जी बूस्टर देना चाहिए। जैसे कि हम लोग होते हैं एक दिन खाना खाते हैं तो उसे एनर्जी मिलती है, हम लोग वर्क करते हैं। वैसे हमारे प्लांट होते हैं, अपना जो इनका प्रोसेस होता है बढ़ने का, फ्लावर फ्लावरिंग करने का या इनमें जो कलियां बनने का, तो वो इनको भी चाहिए होता है। बट इनको रोज़ नहीं, पंद्रह दिन, हफ्ते में, बारह दिन में दे सकते हैं, क्योंकि हेवी ब्लूमिंग ये ज़्यादा फ्लावर देते हैं, उनके लिए तो ज़रूरी है। तो यहाँ पे हम आप लोगों को बताते हैं तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है फर्टिलाइज़र। फर्टिलाइज़र में हम फ्रेंड्स क्या दे सकते हैं, अगर हम लोग केमिकल दें तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, क्योंकि सीजनली तीन चार या महीने फ्लावर रहते हैं तो केमिकल हम दे सकते हैं। विंटर में इनको ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत होती है। बाकी गर्मियों के सीज़न में इतना नीड नहीं होती है। गर्मी के सीज़न में प्लांट बचते ही नहीं, अगर मुश्किल से बच भी जाते हैं तो नीड नहीं होती उन्हें। तो वो कौन से फर्टिलाइज़र है आज मैं इस वीडियो में ज़रूर बताऊंगी, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। सबसे पहले फ्रेंड्स हमें क्या करना है, प्लांट की अगर आपको देखना है, ये मेरा फ़िलहाल प्लांट बता दूँ, मैंने इनको कटिंग से ग्रो किया है। सीड से कटिंग से दोनों आसानी से लग जाते हैं। तो ये कटिंग से लगे हुए प्लांट है और इसमें देखिए बहुत ढेर सारी कलियाँ आ रही हैं। ये भी कटिंग से मैंने लगाई है। अब मैं अभी तक स्क्रीन पे जो दिखा रही थी वीट चल रही थी, वो उसकी कटिंग में लगी थी। एक फ्लावर खिल गया, मैंने इनको हटा दिया। तभी फ्रेंड्स आप ध्यान रखिएगा, जब कोई फ्लावर स्पैंड या सूखने लगे तो उनको आप ज़रूर रिमूव करें। ये आपका मेन पार्ट होता है, क्योंकि अगर सीड बनने लगेंगे तो प्लांट आपका सूखने लगता है या फिर उसमें कलियाँ कम आने लगती है। तो सूखे हुए फूल ज़रूर रिमूव करें। साथ साथ में अगर आपके पौधे या प्लांटर में कोई घास उग रही है आसपास तो उनको भी आप ज़रूर रिमूव करें। और यहाँ पे जो थर्ड पार्ट होता है जो वो है इनकी गुड़ाई। गुड़ाई फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर गुड़ाई इस तरीके से करेंगे तो इनकी जो ऊपरी परत वाली मिट्टी होती है वो बिल्कुल भी सख्त नहीं होगी और इसमें एयर सर्कुलेशन बना रहेगा, जड़ों में अच्छे से ऑक्सीजन जाएगी। इस तरीके से जो घास होते हैं देखिए निकाल सकते हैं। और हवा ऑक्सीजन जाएगी तो प्लांट भी हेल्दी रहेगा, इसमें फंगस लगने के चांस नहीं रहेंगे। ओवर वाटरिंग भी नहीं करना है और अगर ओवर वाटरिंग हो जाती है तो प्लांट आपके सड़ने गलने लगते हैं, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, कभी भी ओवर वाटरिंग ना होने पाए। तो गुड़ाई भी ज़रूरी है, पानी का भी विशेष ध्यान देना है। तो फ़िलहाल यहाँ पे फ्रेंड्स मेरे यहाँ पे बहुत दिनों से धूप नहीं निकल रही है, जिसकी वजह से इसमें अभी नमी बनी हुई है, तो मैं गुड़ाई कर देती हूँ। धूप जब निकलेगी अच्छे से मिट्टी सूख जाएगी। तो फर्टिलाइज़र में फ्रेंड्स मैं बता दूँ, इनको हम केमिकल फर्टिलाइज़र दे रहे हैं। अगर आप लोग देना चाहते हैं तो आप इनको गोबर की खाद भी दे सकते हैं, ऑर्गेनिक चीज़ें, या फिर घर का बना हुआ दे सकते हैं। तो यहाँ मैं ले रही हूँ फ्रेंड्स, आपको बता दूँ ये है पोटास। एक चम्मच आप पोटास दे सकते हैं, क्योंकि गमला आप छोटा है तो मैं थोड़ा थोड़ा करके दूँगी। आप चारों तरफ या फिर एक साइड ही रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आधा आधा चम्मच दोनों पौधों को दे रही हूँ, क्योंकि ये भी फ्लावर कलियाँ दोनों में आ रही तो दोनों को ही नीड है, तो दोनों को मैं दूँगी ताकि अच्छे से इनमें फ्लावरिंग आ सके। तो ये मैंने कटिंग से तैयार किया है ताकि मैं इनसे आगे फ्लावरिंग ले सकूँ। तो आप भी इस तरीके से कटिंग से नए पौधे तैयार कर सकते हैं। ये वाला फ्रेंड जो हमेशा गार्डन में बना रहता है, यानी कि बारह महीने ये खिलने वाले हमारे मेरी गोल्ड है, तो मैंने इनको कटिंग से तैयार किया है। और कुछ पत्तियाँ फ्रेंड्स हमारे यहाँ पे बंदर खा जाते हैं, कलियाँ आती हैं उनको खा जाती हैं, बट मैं कोशिश करती हूँ कि हमारा प्लांट है वो बचा रहे। तो इस तरीके से आप चाहें तो यहाँ पे मतलब मैंने पोटास दिया है, तो आप भी दे सकते हैं। पोटास क्या होता है फ्रेंड्स, हमारे जो इनके तने होते हैं उनको मजबूत करता है और फ्लावरिंग जो कलियाँ आती हैं उनको बनने में भी हेल्प करता है इनको।
अगर आपके पास पोटास नहीं है तो आप जो केले के छिलके आते हैं ना, ऑनियन पील, उनको भी दे सकते हैं। वो भी पोटास का ही काम करता है और ऑर्गेनिक भी होता है। बट अगर हमें फास्ट रिजल्ट चाहिए तो हम केमिकल दे सकते हैं। और ये फ्रेंड्स आप हफ्ते में या पंद्रह दिन में एक बार ज़रूर दे दें, हाफ टी स्पून। बहुत ही मतलब वो हेल्प करेगा फ्लावरिंग लाने में, खिलने में। तो इस तरीके से आप अपने मेरीगोल्ड को देते रहें। और फ्रेंड्स आपको मैं बता दूं, जो मेन ज़रूरी चीज़ होती है वो होती है धूप की। आप अपने पौधे को धूप ज़रूर दिखाएं, ज़्यादा नहीं तो तीन चार घंटे धूप बहुत ज़रूरी होती है फ्लावर वाले प्लांट को। अगर धूप अच्छे से मिलेगी तो कलियां अगर आती रहेंगी तो उसमें और भी बड़े कलियां आएंगी, खिलेंगी भी। कभी-कभी ऐसा होता है कलियां आती फूल खिलते नहीं है, तो रीज़न नहीं है उनको अच्छी धूप नहीं मिल रही है। ये चीज़ ज़रूर आप ट्राई करिएगा। तो आप लोग अगर आपके मेरीगोल्ड में फ्लावर नहीं आ रहे हैं या फिर सूख रहे हैं तो ये चीज़ जो टिप्स मैंने आप लोगों को बताई है ज़रूर फॉलो करिएगा। फिर देखिएगा आपका मेरीगोल्ड कभी नहीं मरेगा और आप बहुत दिन तक यानी पाँच छः महीने तक ये पौधे बने ही रहेंगे। और कटिंग से भी तैयार कर लीजिएगा। सीड अगर बनते हैं तो सीड से भी ज़रूर सेव करने की कोशिश करिएगा ताकि आपके जो पौधे हैं वो बचे रहें और आप लॉन्ग टाइम तक इनसे फ्लावरिंग लेते रहें। I hope friends आज की वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे न्यू है तो चैनल को मेरे ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फ्रेंड्स नई वीडियो, नए प्लांट, नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.